आज की सीडियो में हम बात करेंगे दिवेंगर सुगर लेम्टेड बेए फेंड स्टोक में कंटिनू गिरावट क्यों देखने को मिल रही है मैंने अपने पिछली वीडियो में कवर भी किया था थोड़ा बहुत इसमें भी कवर करेंगे बट इस वीडियो में और ऐसी important point में जानना आपके लिए काफी ज़रूरी है अगर आपने इसमें अपनी बना रखिया है या फिर आप बनाना चाहते हो तो यह वीडियो आपके लिए काफी हर्फुल रहने वाली है वीडियो को पूरा जरूर देखना आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट आगर फर् इनके quarter 1 के रिजल्ट आई थे और रिजल्ट बहुत ही खराब होई थे जिस वज़े से भी continue गिराउट आपको देखने को मिल रही है और साथ ही मैं आपको बता दूँ पिछले quarter से इस quarter तक पर मोटर ने अपनी होल्डिंग यहां पे कम की है यहां पे 70% से ज्यादा पर मोटर क की होल्डिंग है यहां पे आप कह सकते हो 10% के करीब पर मोटर ने अपनी होल्डिंग कम की है अब बात करते हैं इसके जो फंडामेंटल है उससे रिलेटेज स्टोक की पी रेशो अभी भी 53 के आसपास है यहीं पे अगर इंडेस्ट्री पी इकी बात करें तो वह 24 के आसपा इसका ब्रेकडाउन यह कर रहा है अब ब्रेकडाउन कर रहा है तो मैंने आपको बताया भी था कि भी डैप्थ हमारी इंवर्टेड जैसे डैप्थ बनती है यह बन रही है तो यहां पे जितनी यह एरिया है ब्रेकडाउन के बाद सोरी ब्रेकडाउन के बाद उतना ही चार्ट बता रहा है और यहां पर जब इस टोक में तेजी का महूल देखने को मिला था आप सभी को पता है कि गोवर्मेंट ने बजट में अनॉंसमेंट की थी लेकिन जो सुगर से रिलेटि स्टोक थे अच्छी रेली देखने को मिली थी लेकिन फिलहाल जो बेनिफिट एक अच्छी कमपनिज को मिलता है वो जो स्मोल कैप होती है उनको अनॉंसमेंट का इतना बेनिफिट नहीं मिलता है इस चीज़ को आप ध्यान रखा करें कोई भी अनॉंसमेंट होती है तो थोड़ा बेनिफिट मिलेगा छोटी कमपनिज को ज्यादा नहीं यहां पे ब्रेकड अगर निकल के मेरे सामने आई इस टोक से रिलेटिड की अब रिकवरी दिखा सकता है यह पोजिटिव न्यूज आई है तो मैं आपके साथ जरूर सेयर करूंगी उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को ओन कर लेन पिर भी कोई डाउट है स्टोक को लेके तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो और इस वीडियो का मोटिफ ओनली फूर एजुकेशन पर पजय है मैं किसी को परसिनली कमेंट नहीं करती क्या आप इस टोक में बाई करो सेल करो या फिर होल्ड करो